8,56,000 रुपे की स्पैलिंग क्या होती है, और 8,56,000 रुपे को चेक पर लिखने का सई तरीका क्या होता है, यह हम आज इस वीडियो में सीखेंगे, 8,56,000 रुपे को इंगलिश में हम 8,56,000 रुपीज कहते हैं, और अगर हम अकाउंट पर चेक देना चाते हैं, तो check के सबसे उपर corner में हम account पे only लिखेंगे फिर जहाँ पर pay abc name लिखा हुआ है वहाँ पर आप उस person या company का name लिखेंगे जिसे आप check देना चाहते हैं और नीचे आप लिखेंगे 8,56,000 रुपीज और इसकी spelling होती है और उसके नीचे 8,56,000 रुपीज मातर लिखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप हिंदी या इंग्लिश किसी एक बाशा में ही चेक परें और राइट हैंड साइट में जो box दिया हुआ है उसमें 8,56,000 रुपे को अंकों में लिखना है जिसके लिखने का तरीका है 8,56,000 फिर तीन बार आपको 0 लगानी है और नीचे जहां आपका नाम लिखा है वह उस नाम से उपर आपको अपने signature करने होते हैं ऐसे ही और वीडियोस देखते रहने के लिए हमारी चैनल को subscribe करें अगर आपको हमारा पर्यास पसंद आया है तो हमारी वीडियोस को लाइक करें आपके लाइक हमारे लिए बहुत माइने रखते हैं तो हमारी तो हमारे हैं